Shoolpani. यह प्राचीन कहानी सेवा, करुणा, धैर्य, अहिंसा और जीवन मात्र के प्रति दया की भावना को जीवन का मूल मंत्र समझने वाले महावीर स्वामी के जीवन पर आधारित है। अपने ही पालतू सर्प के दंश से मृत्युशैया पर पड़े क्रूर और निर्दयी Shoolpani को जीवनदान देकर महावीर स्वामी उसे जीवन की धारा बदलने का एक मौका देते हैं। क्रूर नरपिशाच Shoolpani महावीर स्वामी के संपर्क में आकर सज्जन बन जाता है। उसकी जीने की दिशा बदल जाती है। शाम ढलने लगी थी। भगवान महावीर विहार करते हुए आस्तिक नामक ग्राम के एक चैत्य में पहुँचे। ग्रामवासी भोजन करके विश्राम करने जा रहे थे। तभी उन्हें भगवान महावीर के आगमन का समाचार मिला। पूरा गाँव उनके दर्शन के लिए उमड़ पड़ा। भगवान महावीर जिस चैत्य में ठहरे हुए थे, उसी में Shoolpani नामक एक क्रूर नरपिशाच रहता था। वह अपने हाथ में एक शूल जैसा नुकीला हथियार रखता था। इसी कारण उसका नाम Shoolpani पड़ गया था। उसके पास कौशिक नाम का एक विषैला सर्प था, जिसके काटने के पश्चात कोई जीवित नहीं बचता था। चैत्य बहुत पुराना होते हुए भी बहुत सुंदर था। उसके समीप ही गंडक नदी बह रही थी। सामने रमणीक उपवन था। उसमें हर समय रंग बिरंगे सुंदर फूल खिलते रहते थे। उपवन के बीचों बीच पीपल का एक विशाल वृक्ष था। भगवान महावीर इसी पीपल के वृक्ष के नीचे बैठ गए। गाँव वाले एक एक कर कर आते रहे और उनके चरणों को स्पर्श करके उनके सामने भूमि पर बैठ गए। थोड़ी ही देर में वहाँ सारा गाँव एकत्रित हो गया। भगवान महावीर ने उन्हें धर्मोपदेश दिया। गाँव वालों ने उनका उपदेश बहुत अच्छा लगा। उपदेश की समाप्ति पर भगवान महावीर ने लोगों से अपने अपने घर जाने को कहा, पर वे अपनी जगह से हिले तक नहीं। गाँव वालों ने उनसे गाँव में चलने का आग्रह किया। भगवान महावीर ने इनकार कर दिया। गाँव के मुखिया बोले, प्रभु, इस चैत्य में एक नरपिशाच रहता है, वह बहुत निर्दयी है। जो भी रात में यहाँ ठहरता है या इधर से गुजरता है, वह उसे मार डालता है। भगवान महावीर उनकी बात सुनकर मुस्कुराए और बोले, तुम चिंता मत करो, वह मेरा कुछ भी अहित नहीं कर पाएगा। इतना कहकर वे समाधि लगाकर बैठ गए। गाँव वाले दुखी मन से लौट गए। कुछ समय पश्चात अंधेरा हो गया। Shoolpani बाहर से लौटा। उपवन में एक व्यक्ति को समाधि लगाए बैठा देखकर चौंका। क्रोध में उसकी आँखें लाल हो उठी। वह भगवान महावीर को गालियाँ देने लगा। उसने उन्हें जान से मारने की धमकी भी दी। भगवान महावीर पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वे समाधि लगाए बैठे रहे।
क्रोधित होकर Shoolpani ने कौशिक नाग से कहा, तुम इस दुष्ट महात्मा को काट लो। कौशिक फुकारता हुआ भगवान महावीर की ओर बढ़ा। तभी भगवान महावीर ने शांत भाव से कहा, कौशिक, जरा सोचो, तुम क्या करने जा रहे हो? ऐसा करने से तुम्हें क्या लाभ होगा? भगवान महावीर की अमृतमयी वाणी सुनकर सर्प सम्मोहित हो गया। वह जहां का तहां रुक गया। Shoolpani और अधिक क्रोधित हो उठा। वह चिल्लाया, कौशिक, तुम इस दुष्ट महात्मा के कहने में क्यों आ रहे हो? क्या इसी दिन के लिए मैंने तुम्हें पाला पोसा है? मैं नहीं जानता कि तुम इतने दूर निकलोगे। अब मैं स्वयं इसका वध किए देता हूँ। Shoolpani ने अपना शूल उठाया। जैसे ही उसने भगवान महावीर पर आक्रमण करना चाहा, कौशिक नाग ने उसे ही डस लिया। Shoolpani धड़ाम से भूमि पर गिर पड़ा और तड़पने लगा। उसे तड़पता देखकर भगवान महावीर को बहुत दुख हुआ। उन्होंने कहा, Shoolpani, घबराओ मत, मैं अभी जड़ी बूटी लगाकर तुम्हारा उपचार करता हूँ। भगवान महावीर जंगल की ओर निकल गए। अंधेरा होने के कारण उन्हें बहुत परेशानी हो रही थी। फिर भी उन्होंने एक जड़ी बूटी खोज ही ली। जब वे लौटे तो गांव के बहुत से लोगों को वहां पाया। भगवान महावीर की जड़ी बूटी घिसकर Shoolpani को उपचार करना आरंभ किया। तो गांव के मुखिया ने कहा, भगवान, इसे ना बचाएं, ये हत्यारा और पापी है। यह निर्दोष लोगों को सताता है, अतः इसे मर जाने दें। महावीर स्वामी ने कहा, तुम्हारा कथन ठीक है, पर इस समय Shoolpani कष्ट में है। हमें कष्ट में पड़े जीव की मदद करनी चाहिए। Shoolpani का स्वभाव है दूसरों को कष्ट देना और मेरा स्वभाव है दूसरों की मदद करना। लोग चुप हो गए। कुछ ही देर में Shoolpani स्वस्थ हो गया। वह उठकर भगवान के चरणों में गिर पड़ा और बोला, प्रभु, मुझ अज्ञानी को क्षमा कर दें, मैं बहुत बड़ा पापी हूँ। मैं जानता हूँ कि मेरे अपराध क्षमा के योग्य नहीं है। अब मैं आपकी शरण में आया हूँ, आप जो चाहे सजा दें। भगवान महावीर ने उसे उठाते हुए कहा, उठो वत्स, सच्चे मन से किया गया प्रायश्चित ही सबसे बड़ी सजा है। मुझे अपना शिष्य बनाकर दीक्षा दे। मैं प्रण करता हूँ कि अब किसी को नहीं सताऊंगा, Shoolpani ने कहा। भगवान महावीर ने उसके सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, वत्स, आज से तुम मेरे शिष्य हो। भगवान तुम्हारा कल्याण करेंगे। मानवता की सेवा करना ही सबसे बड़ा धर्म है। यही तुम्हारे लिए दीक्षा है। महावीर स्वामी से दीक्षा पाने के उपरांत Shoolpani का जीवन दर्शन ही बदल गया। वह अब परोपकार में जीवन व्यतीत कर।